Hello friends, welcome to my channel. तो छठ पूजा की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। तो आज हम बनाएंगे नहा खाए की स्पेशल लौकी भात, जो कि हमारे यहाँ पे उसे प्रसाद भी कहते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ लौकी भात और जो उसमें सब्जी बनती है लौकी की, पकौड़े बनते हैं, मैं वो सभी चीज़ें बनाऊँगी और आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करूँगी। तो आप लोग प्लीज़ अपना प्यार दीजिएगा इस वीडियो को। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं खाना।
सबसे पहले कढ़ाई में हम डालेंगे चार चम्मच के मुताबिक सरसों का तेल। फिर हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच के मुताबिक जीरा। जीरा यहाँ पे चटक चुका है तो अभी हम इसमें डाल देंगे कटे हुए लौकी। लौकी में हम डाल देंगे भिगोए हुए चने का दाल। इसे मैंने पाँच से छः घंटे भिगो करके रखा था। लौकी और चना दाल को हम यहाँ पे एक बार अच्छे से मिला लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के मुताबिक अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे मिर्च का पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे सेंधा नमक स्वाद के अनुसार। सब्जी और मसाले को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लौकी की सब्जी से यहाँ पे काफ़ी अच्छा पानी छूटने लगा है तो अभी हम यहाँ पे सब्जी को ढक करके धीमे आंच पे पकाएंगे। चूल्हे के दूसरी साइड पे हम बनाएंगे चने का दाल। दाल को मैंने यहाँ पे अच्छे से धो लिया है। दाल में हम डालेंगे दो गिलास के मुताबिक पानी। फिर हम दाल में डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार सेंधा नमक। दाल को हम यहाँ पे अच्छे से एक बार मिला लेंगे। फिर हम कुकर के ढक्कन को अच्छे से सेट कर देंगे और दाल में करीबन हम छः सीटी लगने देंगे, क्योंकि चने के दाल को पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो धीमे आंच पे हम दाल को यहाँ पे पकने देंगे। फिर हम चेक कर लेंगे लौकी की सब्जी को। लौकी की सब्जी का पानी बिल्कुल यहाँ पे सूख चुका है और लौकी की सब्जी जो है यहाँ पे बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है। दाल में यहाँ पे छः सीटी लग चुका है और दाल से प्रेशर भी निकल चुका है। तो अभी हम यहाँ पे ढक्कन खोल करके दाल को चेक कर लेंगे। दाल यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पक चुका है, आप लोग देख सकते हैं दाल जो है वो गल चुका है बहुत ही अच्छे से। तो दाल भी यहाँ पे बन के हमारा बिल्कुल तैयार है और लौकी की भी सब्जी यहाँ पे बन के बिल्कुल हमारी तैयार है। दो डिश हमारी बन के बिल्कुल तैयार हो चुकी है, दाल और लौकी की सब्जी। तो अभी हम यहाँ पे बनाएंगे गोभी और आलू की सूखी सब्जी और इधर हम बनाएंगे अरवा चावल का भात। पानी मैंने गर्म होने के लिए रखा है। पानी में जब उबाल आएगा तब हम उसमें चावल डालेंगे। और यहाँ पे कढ़ाई में मैंने तेल डाला था, तो सबसे पहले हम यहाँ पे गोभी को फ्राई करेंगे।
गोभी यहाँ पे फ्राई हो चुका है तो अभी हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। वापस से कढ़ाई में हम तेल डालेंगे और इसमें हम आलू को फ्राई करेंगे। आलू को भी हम यहाँ पे थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद आलू भी यहाँ पे थोड़ा सा क्रिस्पी फ्राई हो चुका है। फ्राई किए हुए आलू को हम एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे। पतीले से ढक्कन हटा करके हम पानी को चेक करेंगे तो पानी में काफ़ी अच्छा उबाल आ चुका है। बिल्कुल ऐसा ही उबाल चाहिए था हमें चावल के लिए। तो इस तरीके से अगर उबाल आ जाए और आप चावल मिलाते हैं तो चावल जो है वो बहुत ही अच्छे खिले खिले बन के तैयार होंगे। पानी में हम डाल देंगे चावल। चावल को मैंने धो करके रखा था तो अभी हम चावल को पानी में मिला देंगे। चावल को हम यहाँ पे पानी में अच्छे से मिला देंगे। चावल यहाँ पे एक तरफ पक रहा है, तब तक कढ़ाई में हम वापस से तेल डालेंगे। तेल में हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले। तो यहाँ पे लिया है मैंने दो सूखी मिर्च, एक चम्मच जीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची, चार लौंग। सबसे पहले तेल में हम डालेंगे जीरा। जीरा जब यहाँ पे थोड़ा सा चटक जाएगा फिर हम सभी मसाले को डाल देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। मसाले में हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा पानी, वरना मसाला जो है वो यहाँ पे जलने लगेगा। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार, सेंधा नमक। सभी मसाले को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमे आंच पे मसाले को हम यहाँ पे पकने देंगे। मसाले से यहाँ पे काफ़ी अच्छा तेल छूटने लगा है तो अभी हम इसमें डाल देंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर को हम यहाँ पे सॉफ्ट होने तक मसाले के साथ पकने देंगे। चावल को हम यहाँ पे चेक करेंगे तो चावल भी यहाँ पे काफ़ी हद तक पक चुका है। एक बार हम इसे चेक कर लेंगे। चावल यहाँ पे पूरी तरीके से पक चुका है तो अभी हम यहाँ पे चावल से पानी को अलग कर देंगे। टमाटर यहाँ पे मसाले में काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है तो अभी हम इसमें डाल देंगे फ्राई किए हुए आलू और गोभी। आलू गोभी को हम यहाँ पे मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम सब्जी में डाल देंगे एक गिलास के मुताबिक पानी। सब्जी को हम यहाँ पे ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और धीमे आंच पे इसे हम ढक के पकने देंगे। एक तरफ मैंने सब्जी को ढक करके पकने के लिए रख दिया और दूसरी तरफ मैंने पानी से चावल को भी अलग कर दिया है। आप लोग देख सकते हैं चावल के जो दाने हैं वो काफ़ी अच्छे खिले खिले बन के तैयार हुए हैं।
ढक्कन हटा करके हम सब्जी को चेक कर लेंगे। तो सब्जी से यहाँ बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, बिना लहसुन प्याज के बहुत ही सुंदर दिख रही है सब्जी और बहुत ही दिखने में टेस्टी लग रही है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे बारीक टुकड़ों में कटे हुए धनिया पत्ता। अभी हम यहाँ पे सब्जी को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पे हमारी सब्जी बन के बिल्कुल आलू गोभी के तैयार है। कढ़ाई में हम डालेंगे दो चम्मच के मुताबिक सरसों का तेल, क्योंकि अभी हम बनाएंगे यहाँ पे आलू चॉप का मसाला, वो भी बिना लहसुन प्याज के। यहाँ पे लिया है मैंने एक चम्मच अदरक और दो हरी मिर्च, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। सरसों तेल में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा। फिर हम इसमें डालेंगे सभी मसाले। एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर। नमक हम डालेंगे स्वाद के अनुसार। मसाले को हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और धीमी आंच पे इसे थोड़ा सा पकने देंगे। मसाला यहाँ पे पक चुका है तो अभी हम इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू। आलू को हम यहाँ पे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू का मसाला यहाँ पे बन के बिल्कुल तैयार हो चुका है तो अभी हम इस पे डाल देंगे धनिया पत्ता और धनिया पत्ता के साथ आलू को एक बार फिर से हम मिला लेंगे। तेल मैंने यहाँ पे गर्म होने के लिए रखा है और बेसन का एक बैटर मैंने तैयार करके रखा है। आलू के बनाए हुए मसाले को मैंने इस तरीके से चपटा कर लिया और इसे बैटर में हम अच्छे से लपेट लेंगे और तेल में इसे हम डीप फ्राई करेंगे। आलू चॉप यहाँ पे एक साइड से फ्राई हो चुका है तो अभी हम इसे पलट करके दूसरे साइड को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आलू चॉप यहाँ पे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है तो अभी हम इसे एक प्लेट में निकाल के रख लेंगे। फिर हम बनाएंगे लौकी के पकौड़े। तो लौकी को मैंने यहाँ पे ट्रायंगल शेप में काटा है तो इसे भी हम बैटर में लपेट लेंगे और फिर हम इसे तेल में डाल देंगे फ्राई करने के लिए। पकौड़ा यहाँ पे एक साइड से पक चुका है तो दूसरी साइड को भी हम अच्छे से फ्राई करेंगे। पकौड़ा यहाँ पे थोड़ा सा फ्राई हो चुका है, थोड़ी देर इसे अभी हम और फ्राई करेंगे। लौकी का पकौड़ा यहाँ पे काफ़ी क्रिस्पी फ्राई हो चुका है तो अभी हम इसे एक अलग प्लेट में निकाल के रख लेंगे।
छठ पूजा की नहा खाए का जो खाना है वो प्रसाद यहाँ पे बन के बिल्कुल तैयार है। तो चावल, दाल, लौकी चने दाल की सब्जी, Aloo Gobi ki Sabji, दही और यहाँ पे मैंने लौकी के पकौड़े और आलू चॉप सभी को यहाँ पे सर्व किया है। यह खाना मैंने अपनी सासू माँ मदर इन लॉ के लिए बनाया था, जिन्होंने छठ पूजा किया है, तो उन्हें यह खाना बहुत ही पसंद आया। आप लोगों को मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। नीचे दिए गए बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा ताकि मेरे आने वाले हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।